नमस्कार, आप सभी को सुनीता सिंह की तरफ से भाई दूज की हार्दिक शुभकामनाएँ। वैसे तो दिवाली के फेस्टिव सीजन में हमने बहुत सी मिठाइयाँ बनाई हैं। हमने विभिन्न प्रकार के लड्डू तैयार किए हैं। इन सभी लड्डुओं की रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। भाई दूज के लिए हमने स्पेशली राजस्थानी बेसन की चक्की तैयार की है। ये खाने में स्वादिष्ट होने के साथ साथ बनाना भी आसान है। तो चलिए देखते हैं चक्की कैसे बनती है। इसके लिए ढाई कटोरी बेसन ले लीजिए। वज़न में ये लगभग साढ़े तीन सौ ग्राम है। चक्की के लिए मोटा बेसन अच्छा होता है, लेकिन घर में मोटा बेसन नहीं है तो डेढ़ कटोरी सिंपल बेसन ले लीजिए और एक कटोरी चने की दाल को मिक्सी में पीस करके छान लीजिए। दो कटोरी चीनी ले लीजिए, वज़न में लगभग ये 400 ग्राम है। और मावा ले लीजिए, वज़न में ये लगभग साढ़े तीन सौ ग्राम है। इसे हमने मलाई से तैयार किया है। रेसिपी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। एक कटोरी देसी घी ले लीजिए, लेकिन ध्यान रहे हमें सभी सामग्री सेम कटोरी से ही मापनी है। पाँच हरी इलायची कूट कर ले लीजिए और चौथाई चम्मच से भी आधा फूड कलर ले लीजिए। बेसन में घी को मेल्ट करके चार चम्मच डाल लीजिए। साथ में थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मसलते हुए बेसन के दाने तैयार कीजिए। अब बेसन को एक मोटी छलनी में डालिए और इस तरह से छान लीजिए। छानने के बाद दानेदार बेसन तैयार है। इससे हमारी बेसन चक्की दानेदार बनेंगी। कढ़ाई में घी डाल लीजिए, थोड़ा घी बचा लीजिए और घी को मेल्ट होने दीजिए। घी मेल्ट होने पर बेसन डाल लीजिए और धीमी आंच पर लगातार चलाते हुए अच्छी तरह से मिला लीजिए। कटोरी में जो घी बचा था उसे भी डाल लीजिए और अच्छी तरह से मिला लीजिए। बेसन को लो मीडियम फ्लेम पर 17 से 18 मिनट भुना है। बेसन भुन चुका है। अब मावे को क्रश करके डाल दीजिए। गैस की फ्लेम धीमी कर दीजिए और मावे को करछी से मसलते हुए लगातार चलाते हुए बेसन के साथ भून लीजिए।
देखिए, मावा बेसन के साथ अच्छे से मिल गया है और दिखने में दानेदार लग रहा है। मावा हमारा भुन चुका है। अब गैस की फ्लेम बंद कर दीजिए और मिक्सचर को ठंडा होने दीजिए। अब पतीले में चीनी डाल दीजिए और उसका आधा पानी, यानी कि दो कटोरी चीनी तो एक कटोरी पानी डाल दीजिए और लो फ्लेम पर लगातार चलाते हुए चीनी को पिघलने दीजिए। चीनी अच्छे से पिघल गई है। अब चाशनी में उबाल आने दीजिए। चक्की के लिए एक तार की चाशनी चाहिए। एक ड्रॉप चाशनी की उंगलियों के बीच में लगाएँ। देखिए, परफेक्ट चाशनी तैयार है। गैस की फ्लेम धीमी कर दीजिए। फूड कलर डालकर अच्छे से मिला लीजिए। चाशनी तैयार है। अब इसे बेसन और मावे के मिक्सचर में डाल दीजिए। साथ में कुटी हुई इलायची भी डाल दीजिए और अच्छे से मिला लीजिए। लेकिन ध्यान रहे, इस दौरान हमें गैस की फ्लेम ऑफ रखनी है। जैसे जैसे चक्की का मिश्रण ठंडा होगा, ये सेट होता जाएगा। देखिए, मिश्रण ने कढ़ाई छोड़ दी है। ये जमने के लिए परफेक्ट कंसिस्टेंसी है। मिश्रण को घी से ग्रीस की हुई ट्रे में निकाल लीजिए। चम्मच की बैक साइड में घी लगाइए और चक्की के मिश्रण को इकसार कर लीजिए। देखिए इस तरह से। अब कटे हुए बादाम काजू से गार्निश कर लीजिए। अब चम्मच से हल्का हल्का दबा दीजिए और 15 मिनट के लिए सेट होने दीजिए। 15 मिनट बाद चक्की हल्की सेट हो गई है। अब चक्कू से कट के निशान लगा लीजिए और 15 मिनट के लिए ठंडी होने के लिए छोड़ दीजिए। देखिए, चक्की जमाए हुए आधा घंटा हो गया है। ये अच्छी तरह से सेट हो गई हैं। अब एक पलटे की मदद से सभी चक्की के पीस को अलग कर लीजिए। देखिए कितनी परफेक्ट बेसन चक्की बनकर तैयार हुई है। लीजिए, BHAI DOOJ SPECIAL में हमारी स्वादिष्ट राजस्थानी बेसन की चक्की बनकर तैयार है। आइए एक पीस तोड़कर दिखाती हूँ। देखिए कितनी सॉफ्ट और दानेदार चक्की बनकर तैयार हुई है। तो आप भी सेम इसी विधि से राजस्थानी बेसन चक्की बनाइए और खाने का आनंद उठाइए। यदि आपको मेरी रेसिपीज अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।